हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का डेली करंट अफेयर्स की क्लास में। आज हम 23 मई 2023 के करंट अफेयर्स को डिस्कस करने वाले हैं, तो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बना है? Which state has become the first state in the country to approve good governance regulation? तो फ्रेंड्स ये है महाराष्ट्र राज्य। कौन सा? महाराष्ट्र राज्य। तो महाराष्ट्र राज्य के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे। आइए दूसरा क्वेश्चन शुरू करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, S C E C L Gevra कोयला खदान में एशिया में सबसे बड़ी कोयला उत्पादन वाली खदान बनेगी, यह किस राज्य में है? S C C L Gevra coal mine will become the largest coal producing mine in Asia, it is which state? तो फ्रेंड्स ये है छत्तीसगढ़। कौन सी? छत्तीसगढ़। थर्ड क्वेश्चन है, किस देश की माउंट एंटेना ज्वालामुखी में एक बार फिर विस्फोट हुआ है? Which country has Mount Etna volcano has erupted once again? तो ये है इटली। कौन सी? इटली। 21 मई को यह फिर से फट गया है। यह कौन से कॉन्टिनेंट में है? यूरोप में। कौन सा है? यूरोप में। फोर्थ क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? Who has become the first women director general of the United Nation Migration Agency? तो ये, ये बनी है एमी पॉप। ये किसका स्थान लेंगी? तो ये, ये एंटोनियो, एंटोनियो विटोरिनो का स्थान लेंगी। ठीक है, तो कौन बनी है? Amy Pope. Question number five है, तीर्थयात्रियों को मुफ्त हवाई यात्रा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? Which state has become the first state in the country to provide free air travels to pilgrims? तो ये है छत्तीसगढ़। बहुत ही अच्छा फैसला है। मध्य प्रदेश के सीएम जो हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने यह करा है। यह इसका शुभारंभ जून 2012 में, कितने में? जून 2012 में किया गया था। काफ़ी अच्छा है फ्री में यात्रा करने के लिए, तीर्थ यात्रा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Tourism G twenty tourism working group की मीटिंग किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुई है? G twenty tourism working group meeting has begun in which state और यूनियन टेरिटरी? तो यह है जम्मू कश्मीर। कौन से है? जम्मू कश्मीर। यह बैठक 22 से 24 मई के बीच होगी। 24 मई के बीच होगी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, फिजी के सर्वोच्च सम्मान champion of the order of Fiji से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been awarded Fiji as highest honour champion of the order of Fiji? तो ये है, एक नीचे रह गया ऑप्शन, ये है नरेंद्र मोदी। कौन है? नरेंद्र मोदी, भारत के prime minister. Question number eight है, लॉन्ग जंपर शैली सिंह ने सेइको गोल्डन ग्रांड प्रिक्स में कौन सा मेडल जीता है? Which medal has long jumper Shaili Singh won at the Seiko Seiko golden grand prix? तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। कौन सा जीता है? सिल्वर मेडल जीता है इन्होंने। इन्होंने 6.65 मीटर लॉन्ग जंप में ये जीता। कहाँ हुआ था ये? योकोहामा में। योकोहामा में। तो रखना। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? When is the international day for biological diversity observe? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है 22 मई। कब मनाया जाता है? 22 मई को। तो 2023 की थीम क्या है? 2023 की थीम ये याद है, याद करनी है, काफ़ी मोस्ट है, आती है थीम लिखने के लिए। तो ये है agreement, agreement to action, to action build bank, build bank biodiversity, biodiversity. तो इसकी थीम आपको याद रखनी है और 22 मई को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 10 है, लास्ट क्वेश्चन है, 2024 में क्वाड लीडर्स समिट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Which country will host the Quad leader summit in twenty four, two thousand twenty four? तो ये है भारत। 2024 में कौन करेगा? भारत। तो 2023 में कहाँ हो रही है ये? जापान में हो रही है। कहाँ हो रही है? जापान में। तो क्वाड देश में कितने देश शामिल हैं? क्वाड में कितने हैं? 4 देश शामिल हैं। इसमें है जापान है, भारत है, ऑस्ट्रेलिया है और अमेरिका है। अमेरिका है। तो इसमें चार देश शामिल हैं। यह पहले बैठक ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में हो रही थी, परंतु अब ये जापान में हो रही थी। सिडनी से कैंसिल हो गई है इसलिए। तो फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं फिर कल को। Thank you.